अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एकदम क्रीमी और डिलीशियस चिकन मलाई बोटी की रेसिपी। ये बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैंने यहाँ 300 ग्राम्स बोनलेस चिकन ले लिया ऐसे इस तरह क्यूब्स में कट करके इसे अच्छे से वॉश करके इसका पानी ड्रेन कर लिया है। अब मैं आपको स्पाइसेस दिखा दिखाती हूँ जो मैं इसे मैरिनेशन में ऐड करने वाली हूँ। देखिए, हाफ़ टी स्पून मैंने लिया है जीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून मैंने लिया है गरम मसाले का पाउडर, हाफ़ टी स्पून मैंने लिया है धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून मैंने लिया है white pepper powder, half teaspoon ही मैंने लिया है ब्लैक पेपर पाउडर और कसूरी मेथी वन टेबल स्पून लिया है मैंने। और यहाँ पे मैंने लिया चाट मसाला हाफ़ टी स्पून और मैंने लिया इलायची पाउडर टू पिंच के करीब। ये सब मैं मैरिनेशन में यूज़ करने वाली हूँ। चलिए मैरिनेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ऐड करेंगे वन टेबल स्पून के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट। उसके बाद जो तमाम स्पाइसेस मैंने आपको दिखाया वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक एज पर टेस्ट। हमें इसमें बटर, हमें इसमें बटर भी ऐड करना है, इसके लिए हम नमक थोड़ा ध्यान से ऐड करेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बटर। अब इसे अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। उसके बाद हमें इसे गैस पे पकने के लिए रख देना है। देखिए, मैरिनेट करके आप चाहिए तो आधा घंटा रख भी सकते हैं या डायरेक्ट आप कुक भी कर सकते हैं डायरेक्टली। देखिए, हमारा जो बटर है वो अच्छे से मेल्ट हो गया है और हमारा चिकन कितने अच्छे से इसमें पक रहा है। देखिए, ये हो गया एकदम पक के ड्राई। हमें इतना पकाना है कि हमारा चिकन ड्राई हो जाए। फिर इस तरह हमें इसे ग्रिल के ऊपर इस तरह स्मोकी फ्लेवर देना है। अगर आपके पास ये ग्रिल नहीं है तो आप कोयले को 30 सेकंड के लिए कोयले से भी आप इसे स्मोकी फ्लेवर दे सकते हैं। देखिए, हमारा जो चिकन है वो रेडी हो गया है। अब चलिए हम सॉस की तैयारी करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है 50 ग्राम्स, देखिए मैंने लिया है क्रीम, फ्रेश क्रीम। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे ले रही हूँ टू टेबल स्पून जो है दही। मैं फ्रेश दही ले रही हूँ। देखिए, फ्रेश दही लीजिएगा। देखिए, इसे हम मिक्सर में हम ग्राइंड कर लेंगे। इस तरीके का पेस्ट हमारे, हमें बनाना है। अब देखिए, एक पैन में मैंने गैस की फ्लेम को ऑन करके ये क्रीम और जो दही का जो पेस्ट है वो मैंने ऐड कर दिया है। अब हल्का सा इसे पकाएँगे हम। दही मैं वापस से आपसे रिपीट करती हूँ, फ्रेश दही लीजिएगा। देखिए, इस तरह जब ये पकने लगे तब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमारा चिकन है वो। आप बोन वाले चिकन से भी इसे बना सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है। देखिए, अभी चिकन भी हम इसमें ऐड कर देंगे। आप देखिए, गैस के ऊपर भी इसे चिमटे का यूज़ करके इसे भून सकते हैं, अगर आपके पास ग्रिल नहीं है तो। अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। हमें ज़्यादा एकदम कुक नहीं करना है, हल्का कुक करना है, थोड़ा क्रीमी क्रीमी ही रखना है हमें इसे। इस तरीके से अच्छे से हम इसे मिक्स कर देंगे।
गैस की फ्लेम को मैंने ऑन ही रखा है, मैंने अभी ऑफ़ नहीं किया है क्योंकि देखिए दही अपना पानी छोड़ रहा है और इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। देखिए, रेडी हो चुका है हमारा creamy creamy malai boti chicken. देखिए, रेडी है हमारा क्रीमी चिकन मलाई बोटी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसे लगी मेरी ये रेसिपी। अगर आपको मेरी क्रीमी चिकन मलाई बोटी की रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कीजिएगा। उससे आने वाली सबसे पहले रेसिपी आपको मिलेगी। चलिए चलती हूँ। अल्लाह हाफिज़।